एक बार फिर से आप लोगों का बहुत सारा वेलकम है, मेरा नाम मुकेश है। जस्प्रीद बुमराह ने 24 साल पुराना इतिहास बदल दिया, पाकिस्तान के खिलाफ ऐसा करने वाले दूसरे भारतिय गेंदबाज बने। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज जस्प्रीद बुमराह ने शनिवार 14 अक्टूबर को पाकिस्तान के खिलाफ मैच में एक बड़ी उपलब्धी हासिल की। हुआ इस मामले में दूसरे भारतिय तेज गेंदबाज बन गए हैं। ऐसा भारत और पाकिस्तान में 24 साल बाद देखने को मिला है। आपको बता दे कि पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान की टीम 191 रन पर ओल आउट हो गई। इसके बाद भारतिय बल्लेबाजों ने 7 विकेट रहते मैच जीत लिया, रोहित शर्मा ने सबसे ज्यादा 86 रनों की पारी खेली। इस मैच में बुमराज ने 2 विकेट अपने नाम किये। उन्हें प्लेयर आफ दे मैच का अवर्ड दिया गया और इसके साथ ही बुमराज ने इतिहास रच दिया। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ मैच में यह अवर्ड पाने वाले वह दूसरे भारतिय तेज गेंदबाज बन गये हैं। 1999 तेज गेंदबाज वेंकटेश प्रसाद को मैन आफ दे मैच का खिताब मिला। इसके बाद अब 2023 में बुमराः को यह पुरसकार मिला है। अब तक वे विश्व कप मैचों में भारतिय बल्ले बाजों का इस पुरसकार पर दबदबा रहा है।